Asalam o Alaikum everyone, today I am back with another recipe. आज की recipe है haleem, बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ, Bakra Eid special haleem recipe मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। स्टेप बाय स्टेप मैं आसान तरीके से आपको ये haleem बनाना सिखाऊंगी, तो आपने ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखनी है। और कैसे ईज़िली पोट में जो है गोश्त गल सकता है ये भी मैं आपको बताऊंगी, कोई आपको कुकर की इसमें ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ मैं आपके साथ इधर एक सीक्रेट मसाला शेयर करूंगी जो कि haleem को चार चांद लगा देगा। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम चले आए recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बाउल में सारी दाल डालेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पे डाली Masoor ki daal, Mash दाल, Mong ki daal और साथ में हम यहाँ पे डाल देंगे chane ki daal. ये सब हमने डालनी है यहाँ पे वन फोर कप। वन फोर कप डालने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे चावल, ये भी हमने डालना है यहाँ पे वन फोर कप। और इन सबको अच्छे से धोने के बाद पानी में सोक कर लेंगे। पानी में हम इसे भिगोएंगे तकरीबन चार घंटे तक के लिए। हमने दाल को पानी में भिगोने के लिए रख देना है। जितनी अच्छी ये भिगोएगी उतना अच्छा जो है haleem का टेस्ट बनेगा। तो इसके बाद हम यहाँ पे लेंगे गंदम। गंदम हमने यहाँ पे लेने हैं आधा कप। आधा कप गंदम आपने अच्छे से धोने के बाद इसे भी पानी में भिगो देना है। भिगोने के बाद हमने इसे भी चार घंटे तक के लिए रख देना है। अब हम बनाएंगे यहाँ पे गोश्त। तो गोश्त को बनाने के लिए पहले हम एक पॉट में यहाँ पे वेजिटेबल ऑयल लेंगे तकरीबन आधा कप। उसके बाद हमने दो दरमियानी प्याज काट कर उसमें डाल देनी है और इन्हें अच्छे से सोते कर लेना है। सोते का मतलब ये है कि आपने जो है प्याज को ब्राउन नहीं करना है, इस तरह कैरमल कर लेना है। देखें इस तरह कैरमल कर लेनी है आपने प्याज। उसके बाद आपने यहाँ पे बीफ या मटन डाल देना है तकरीबन साढ़े सात सौ ग्राम से एक किलो तक, ठीक है, आपकी मर्ज़ी, आप साढ़े सात सौ ग्राम से एक किलो तक आपने यहाँ पे मटन या बीफ डाल के अच्छे से इसे भूनना है दरमियानी आंच पर। अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे हम वन एंड हाफ टेबल स्पून। और अब जाएंगे सारे मसाले, लाल मिर्च वन टेबल स्पून, ज़ीरा वन टीस्पून, हल्दी वन टीस्पून, धनिया पाउडर यहाँ पे जाएगा वन टेबल स्पून, गरम मसाला वन टीस्पून और जावित्री और जायफल पाउडर यहाँ पे जाएगा हाफ हाफ टी स्पून। नमक यहाँ पे आप अपने मुताबिक डालें या वन टीस्पून डालकर अच्छे से गोश्त को भून लें, दरमियानी आंच पर भूनिएगा। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे पानी, तकरीबन वन लीटर पानी आपने पॉट में डाल देना है और इस तरह से गोश्त को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमने हल्की आंच पर जो कि गोश्त को रख देना है दो घंटे तक के लिए, तो ये अच्छे से गल जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर हम एक बर्तन में डालेंगे वन लीटर पानी और जो हमने गंदम यहाँ पे भिगोए थे इसको तकरीबन चार घंटे हो चुके हैं, वो हम इस बर्तन में डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम हल्की आंच पर कवर करके रखेंगे गंदम को तकरीबन आधे घंटे तक के लिए। यहाँ पर आधे घंटा हो चुका है गंदम को। इसके बाद हमने जो दाल भिगोई थी उसका पानी हम निकाल लेंगे दाल का और फिर हम इसको डाल देंगे यहाँ पर। इसको भी तकरीबन चार घंटे हो चुके थे। अब इन सब दालों को हल्की आंच पे रख देना है तकरीबन एक से दो घंटे तक के लिए, तो अच्छे से दाल जो है वो गल जाएगी। यहाँ पे गोश्त को तकरीबन दो घंटे हो चुके हैं, तो मैं आपको दिखाऊंगी देखें किस तरह जो है गोश्त गल चुका है। तो अक्सर मुझे ये सवाल आते हैं कि आपका गोश्त कैसे गल जाता है, तो आप ईज़िली पॉट पे आप तकरीबन दो घंटे तक के हल्की आंच पे रखेंगे तो गोश्त गल जाएगा। उसके बाद हमने इसी गोश्त को हड्डियों से अलग करके और दालों में डाल देना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हल्की आंच पे फिर से हम ढक ढक देंगे, उसको कवर कर देंगे तकरीबन आधे घंटे तक के लिए। आधे घंटे के बाद haleem की कुछ इस तरह से शक्ल आ जाएगी। उसके बाद हम ब्लेंडर की मदद से इसे ब्लेंड कर लेंगे। आपने haleem को थोड़ा ठंडा करना है, उसके बाद ब्लेंड करना है। अच्छा, ब्लेंड देखें इस तरह आपने कर लेना है। इजी तरीका है, आराम से ये ब्लेंड हो जाती है haleem इससे, तो इसमें कुछ ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं। उसके बाद वापस हम चूल्हे पे रखेंगे दरमियानी आंच पर और इस तरह मिक्स करेंगे। देखें इस तरह से मिक्स करने के बाद अब इसमें बबल्स आए तो हमने यहाँ पे सीक्रेट मसाला डालना है। सीक्रेट मसाला आपके साथ मैं शेयर करती हूँ, वो है हमारा चिकन टिक्का मसाला, ठीक है। तो यहाँ पर आप टिक्का मसाला डालें तकरीबन वन से टू टेबल स्पून और अपने टेस्ट के मुताबिक भी आप यहाँ पे टिक्का मसाला डाल सकते हैं। ये ज़रूर डालिएगा, ये आपके haleem को जो है वो चार चांद लगा देगा। फिर हमने यहाँ पे मसाले को मिक्स करना है daleem में और हल्की आंच पे रख देना है तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए। और लास्ट में हमने haleem में डालना है तड़का। उसके लिए हमने यहाँ पे ऑयल लेना है। ऑयल में हमने दो दरमियानी प्याज डाल देनी है काट कर और इसे हमने कर लेना है ब्राउन दरमियानी आंच पर। यहाँ पे haleem को तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। अब हम तड़का इसमें डालेंगे और चूल्हा यहाँ पे कर देंगे बंद और यहाँ पे करेंगे हम गर्मा गर्म सर्व। गर्मा गर्म सर्व करना है आपने, आप चाहें तो रोटी के साथ खाएं, चाहें तो आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही यमी ये बनेगी। तो आपके साथ मैंने यहाँ पे शेयर की easy step by step haleem की recipe. अच्छा, अब यहाँ पे आपने टॉपिंग कर लेनी है, चाट मसाला, ब्राउन प्याज, साथ में आपने यहाँ पे मिर्चें, अदरक और धनिया और लीमू के साथ। तो यकीन करती हूँ आपको ये recipe पसंद आएगी। recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। मैं मिलती हूँ इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में कुछ स्पेशल recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।